जय हिंद दोस्तों। दोस्तों चार साल की नौकरी के बाद सभी सैनिकों को किया जाएगा रिटायर, सिर्फ पच्चीस परसेंट सैनिकों की होगी वापसी। और चाहे हालात कैसे भी हो, भारत अच्छा दोस्त था और फ्यूचर में भी रहेगा। अफगानिस्तान पर डोभाल ने चली बड़ी चाल। वहीं रूस ने घातक हाइपरसोनिक मिसाइल जिरकॉन का किया सफल टेस्ट, डरा यूक्रेन और बहत्तर हुरों के पास पहुंचे आतंकी। तो आइए जानते हैं इनके बारे में डिटेल में। दोस्तों Tour of duty प्लान के तहत तीनों सेवाओं आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में रिक्रूटमेंट के नए नियम में कुछ बदलाव किया गया है। इसके तहत भर्ती किए गए सैनिकों में से सौ परसेंट चार साल बाद सेवा से मुक्त किए जाएंगे। इसके बाद फिर पच्चीस परसेंट को फुल सर्विस के लिए रिलिस्टेड किया जाएगा। एक रिपोर्ट के मुताबिक Tour of duty के लास्ट स्टेज पर काफ़ी चर्चा हुई है और कुछ नए सजेशन प्रस्तावित किए गए हैं और उन्हें स्वीकार किए जाने की संभावना है, क्योंकि नई रिक्रूटमेंट स्कीम की घोषणा अब किसी भी दिन होने की उम्मीद है। शुरुआत में इस बात के प्रस्ताव दिए गए कि कुछ प्रेजेंट सैनिकों को ट्रेनिंग सहित तीन साल की सेवा के बाद रिटायर किया जाएगा, कुछ को पाँच साल की कॉन्ट्रैक्ट सर्विस के बाद निकाला जाएगा और सिर्फ पच्चीस परसेंट को ही फुल सर्विस के लिए बनाए रखा जाएगा। लेकिन नए प्रस्ताव के मुताबिक चार साल की नौकरी पूरे होने के बाद सभी को रिटायर कर दिया जाएगा। हालांकि रिटायरमेंट के लगभग तीस दिनों के अंदर पच्चीस परसेंट सैनिकों को वापस बुला लिया जाएगा और उनके शामिल होने के लिए एक नई तारीख दी जाएगी। साथ ही पिछले चार साल की कॉन्ट्रैक्ट सर्विस को सैलरी और पेंशन में नहीं गिना जाएगा। ऐसे में सरकार को बड़ी रकम की बचत होने की उम्मीद है। सोर्सेस के मुताबिक तीनों सेवाओं में सैनिकों के कुछ ट्रेडों के लिए कुछ एक्सपेडिशन होंगे, जिसमें उनकी नौकरी के टेक्निकल नेचर के कारण उन्हें चार साल की कॉन्ट्रैक्ट सर्विस से अलग रखा जा सकता है। इनमें आर्मी मेडिकल कोर में सर्विंग पर्सनल भी शामिल हो सकते हैं। वहीं अफगानिस्तान में तालिबान शासन की वापसी की आहट मात्र से पाकिस्तान खुश था और वो तालिबानी लड़ाकों को भारत के खिलाफ इस्तेमाल करने के सपने देखने लगा था। लेकिन उसे ये नहीं पता था कि हालात कभी भी बदल सकते हैं। साल भर के अंदर भारत ने अफगानिस्तान पर पाकिस्तान को मुंहतोड़ जवाब दिया, जिसका दर्द पाकिस्तान को सालों तक सताता रहेगा। और इस पूरे खेल के रेफरी भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल हैं। वो अफगानिस्तान पर चौथे रीजनल सिक्योरिटी डायलॉग में भाग लेने तजाकिस्तान की राजधानी दुशांबे गए हैं। उन्होंने आतंकवाद पर एक बयान से पाकिस्तान के जख्म पर ऐसा नमक छिड़का है जिसका पाकिस्तान के पास कोई इलाज नहीं बचा। दोस्तों भारत की डिप्लोमेसी और डोभाल की चाल का कमाल है कि पाकिस्तान इस मीटिंग का हिस्सा तक नहीं बन पाया। डोभाल ने वहां आतंकवाद और आतंकवादी ग्रुपों का मुकाबला करने में अफगानिस्तान की मदद करने और उसकी क्षमता बढ़ाने का आश्वासन देते हुए कहा कि भारत हमेशा से ही काबुल का एक इम्पोर्टेंट साझेदार रहा है और फ्यूचर में भी रहेगा। उन्होंने कहा कि आतंकवाद और आतंकवादी ग्रुप क्षेत्रीय सुरक्षा व शांति के लिए बड़ा खतरा है, इसलिए सभी देशों को इसका मुकाबला करने के लिए अफगानिस्तान की मदद करनी चाहिए। वहीं डोभाल ने बताया कि अफगानिस्तान के लोगों के साथ सदियों से भारत का रिश्ता रहा है और कैसी भी परिस्थिति क्यों ना हो, भारत का अप्रोच अफगानिस्तान को लेकर नहीं बदल सकता। अफगानिस्तान पर चौथी रीजनल सिक्योरिटी डायलॉग मीटिंग में तजाकिस्तान, रूस, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, ईरान, किर्गिस्तान और चीन के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकारों ने भी हिस्सा लिया, जबकि पाकिस्तान इस मीटिंग का हिस्सा नहीं रहा।
वहीं डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने फ्राइडे को बताया कि इंडियन नेवी द्वारा की जा रही तैयारी हिंद महासागर क्षेत्र में शांति और सुरक्षा की गारंटी है और ये तैयारी किसी के खिलाफ नहीं है। साथ ही डिफेंस मिनिस्टर ने मॉडर्न कलवरी क्लास की सबमरीन I N S Khanderi पर सवार होकर इसकी कॉम्बैट कैपेबिलिटीज का भी जायजा लिया। उन्होंने बताया कि Indian navy modern, powerful and reliable force है। इंडियन नेवी अलर्ट, बहादुर और हर स्थिति में विजय प्राप्त करने में सक्षम है। इसलिए आज इंडियन नेवी की गिनती दुनिया की टॉप नेवीज में होती है। दुनिया की बड़ी समुद्री सेनाएं भारत के साथ सहयोग के लिए तैयार है और इंडियन नेवी द्वारा की जा रही तैयारी किसी के खिलाफ नहीं है, बल्कि इसका उद्देश्य हिंद महासागर क्षेत्र में शांति और समृद्धि है। दोस्तों, डिफेंस मिनिस्टर कारवार में नेवल बेस के दो दिवसीय दौरे पर हैं। इससे पहले गुरुवार को उन्होंने इंडियन नेवी के पर्सनल्स के साथ बातचीत की थी। वहीं रूस और यूक्रेन वॉर को तीन महीने से ज़्यादा का समय बीत चुका है। वॉर को लेकर दोनों ही देश अपने अपने दावे कर रहे हैं। यूक्रेन से वॉर के बीच रूस ने शनिवार को घातक हाइपरसोनिक मिसाइल जिरकॉन का सफल टेस्ट किया है और इस हाइपरसोनिक मिसाइल को बैरेट से दागा गया था और इसने सफ़ेद सागर में एक टारगेट को सटीक निशाना बनाया। और इससे पहले के टेस्ट में रूस ने Zircon मिसाइल से एक पानी के अंदर मौजूद सबमरीन को मार गिराने का भी दावा किया है और रूस ने Zircon मिसाइल को मॉडर्न सिस्टम का हथियार करार दिया है। वहीं जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में आतंकियों और सुरक्षा बलों के बीच मुठभेड़ जारी है। जम्मू कश्मीर पुलिस के मुताबिक उन्हें बिजबेहरा इलाके के सीतीपुरा में कुछ दहशतगर्द के छिपे होने की जानकारी मिली थी। इसके बाद सेना और पुलिस ने ज्वाइंट रूप से इलाके की घेराबंदी की। खुद को घिरता देख आतंकियों ने फायरिंग शुरू कर दी और जवाबी कार्रवाई में सुरक्षा बलों ने तीन आतंकियों को बहत्तर हुरों के पास पहुंचा दिया। तो दोस्तों, ये थे आज के कुछ बड़े defence update. वहीं अगर आप भारतीय सेना से जुड़ी और भी जानकारी जानना चाहते हैं तो आपको हमारे दूसरे चैनल Defence Analysis पे मिल जाएगी। और ये जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।